भैंसदेही विधानसभा का चुनावी दंगल रोचक होते जा रहा है। यहाँ भाजपा कांग्रेस के अलावा संघ से ही जुड़े पूर्व जीएसटी अफसर हेमराज भास्कर ने चुनाव लड़ने का ऐलान भैंसदेही से नामांकन दाखिल कर दिया है। राहुल सतीश चौहान भी चुनावी मैदान में है। राहुल चौहान ने अपने समर्थकों के साथ निर्वाचन कार्यालय पहुंचकर शुक्रवार को नामांकन पत्र भरा है। यदि हेमराज भारस्कर और राहुल सतीश चौहान चुनावी मैदान में डटे रहते हैं तो भैंसदेही विधानसभा में चौतरफा मुकाबला होने की संकेत बन रहे हैं। बता दें कि भाजपा से टिकट न मिलने से नाराज राहुल सतीश चौहान ने बगावती तेवर अपना लिए हैं। भाजपा से इस्तीफा देकर राहुल चौहान ने भी अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। संघ से जुड़े हेमराज भारस्कर और भाजपा से ही बागी हुए राहुल सतीश चौहान के मैदान में आने से भाजपा की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। वैसे जानकर सूत्रों की माने तो हेमराज भारस्कर ने गत चुनाव में भी टिकट की मांग की थी, लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं मिल सकी। यही हाल राहुल चौहान का भी है। वे भी भाजपा से टिकट की मांग कर रहे थे, लेकिन भाजपा संगठन ने एक बार फिर महेंद्र सिंह चौहान को प्रत्याशी घोषित कर दिया। बस यही से नाराजगी का दौर शुरू हो गया और उन्होंने नामांकन दाखिल कर दिया। बहरहाल नामांकन वापसी के बाद ही की स्थिति स्पष्ट होगी कि भैंसदेही विधानसभा चुनाव के दंगल में कितने प्रत्याशी रहते हैं और कितने मान मनोबल के बाद वापसी करेंगे, इसका निर्णय होना अभी बाकी है।